दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी बात बतानी है आपको। वो बात ये है कि जब तक आप लोगों का प्यार और आप लोगों का साथ मेरे साथ है ना, तब तक ये दुनिया में कोई भी धोखा मेरे साथ कुछ नहीं कर सकता है, क्योंकि मेरा ईमान मेरे साथ रहेगा और मेरी ईमानदारी मेरे साथ रहेगी। वो अल्लाह को राज़ी रहेगी, अल्लाह का हाथ हमेशा रहेगा। जो ईमानदार है, जिसका ईमान अच्छा है, तो मेरा ईमान ही मेरी पहचान है। तो मेरा अल्लाह का हाथ भी हमेशा मेरे साथ रहेगा और आप लोगों का प्यार, आप लोगों का सपोर्ट भी मेरे साथ रहेगा। इसलिए कोई भी धोखा कुछ नहीं बिगाड़ सकता है मेरा। बस वो धोखे के बारे में वीडियो में क्यों नहीं बता रहा हूँ वीडियोस में, क्योंकि उनका कुछ एहसान था मेरे ऊपर, बस वो एहसान की वजह से ही वो याद रख कर ही जो धोखा मेरे साथ हुआ है वो कुछ भी नहीं बता रहा हूँ। hi friends, मैं हूँ आपका दोस्त azmath. ये वीडियो में मैं एक बात जानना चाह रहा हूँ कि how much my value, मतलब कि अगर से मान लो मैं किसी के फार्म में मैनेजर के थ्रू चले जाता हूँ या आपके ही फार्म में आ जा रहा हूँ मान लीजिए, तो मैं कितना कमा सकता हूँ एक महीने में, क्या तनख्वाह हो सकती है मेरी, मतलब कि how much my value, तो मैं कितने का इंसान हूँ, एक महीने में कितना कमा सकता हूँ। थोड़ा सा डाउट आ रहा है ये बीच में, क्या मेरी वैल्यू है कुछ, मतलब कितना कमा सकता हूँ मैं। इंसान की वैल्यू कैसी होती है, उसके मतलब उसके अच्छे से भी अच्छी, अच्छे मतलब जो नेक काम करते हैं उनसे भी होती है, बट मैं पैसे के रूप में बता रहा हूँ आपको, मतलब कितना कमा सकता हूँ मैं। इतने साल का जो एक्सपीरियंस है, इतना जो थोड़ा बहुत तो भी नॉलेज है, वो नॉलेज के हिसाब से किसी के फार्म में मैं मैनेजर के जैसा चले जाऊँ, या भाई हमारे पास फार्म नहीं है हम नहीं बता सकते, मतलब किसी के पास भी चले जाऊँ तो मैं कितना कमा सकता हूँ एक एक्सपेक्टेड, वो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बता दीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त मेरे लिए, क्योंकि कितना कम मुझे मुझे ही डाउट आ रहा है मैं कितने का इंसान हूँ कहकर, तो इसीलिए ज़रूर आपका कमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, क्योंकि इससे ही मुझे मोटिवेशन मिलती है आगे बिजनेस करने में कि मैं कितने का इंसान हूँ, एक महीने में कितना कमा सकता हूँ अगर से किसी के पास मैनेजर के थ्रू जाऊँ या क्या कहीं पर भी पोल्ट्री बैकग्राउंड से, ठीक है। ये बात ज़रूर बताना। एक बार मुर्गियाँ देख लीजिए। बस ये वीडियो आपके कमेंट के लिए ही बता रहा हूँ, ये जानना है मुझे कि मेरी वैल्यू कितनी है और मैं कितना कमा सकता हूँ। वो कमाई से ही इंसान की वैल्यू होती है आजकल की दुनिया में। तो ओरिजिनल desi murgi palan, पूरे यहाँ पर ओरिजिनल देसी दिखेंगे, तो एक बार देख लीजिए। ऊपर नेट और कौवों से, चीलों से बचाने के लिए, बिल्ली से, जंगली बिल्ली से हो जाए, इससे भी बचाने के लिए। तो हमको एवरी डे, हर दिन मुर्गियों की एक्टिविटी चेक करना चेक करना रहता है। अगर से आप murgi palan कर रहे हो तो मुर्गी देखिए, अगर से आप वैक्सीन्स भी बहुत ज़रूरी रहते हैं, फील्ड मैनेजमेंट भी बहुत ज़रूरी रहता है, मार्केटिंग भी बहुत ज़रूरी रहती है। ताकि अभी देख लीजिए मार्केटिंग अपन नहीं बना पाए, तो किस तरह रहता है, हमारे पास मुर्गियां तो बहुत निकल रहे हैं, बच्चे तो बहुत निकल रहे हैं, अगर कोई खरीदेगा ही नहीं, अपने पास मार्केट ही नहीं आ रही है तो हम किसे बेच सकते हैं। तो इसीलिए ये मार्केटिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी दोस्त, तो आप मार्केटिंग भी बना लेना है। अगर से आप बिजनेस करना चाह रहे हो, छोटा करना चाह रहे हो स्टार्टिंग में तो कर सकते हो, छोटा स्टार्ट कर सकते हो। बाद में आपको ये बात भी बिजनेस सीख लेते हैं, आपको ये बात बहुत ध्यान में रखनी है कि मार्केटिंग किस तरह करें, मतलब कि अंडा बेचना चाहिए हमें या बच्चा बेचना चाहिए या मुर्गी बनाकर बेचना चाहिए, क्या बनाकर बेचना चाहिए, पैसा किस तरह निकालना चाहिए ये बिजनेस करी, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। उसके लिए मैं अगले वीडियोस में बताऊंगा। ऊपर थोड़ा ये नेट लग रही है, अगले वीडियोस में क्या बताऊंगा, murgi palan अपन ओरिजिनल desi murgi palan अंडा बेचकर कमा सकते हैं या बच्चा बेचकर कमा सकते हैं या मुर्गा या मुर्गी बनाकर बेच सकते हैं, किस तरह से ज़्यादा फायदा होता है, ये भी एक टॉपिक लेकर आऊँगा आपके लिए। तब तक ख्याल रखना, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। और कमेंट करना मत भूलिए, सिर्फ आपका कमेंट में मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि how much my value वो इसीलिए देखेंगे कितने जनों के कमेंट्स आते हैं, कितने जने प्यार जताते हैं, और कमेंट पे ये बताना कि मैं कितना कमा सकता हूँ। ठीक है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ख्याल रखना और याद भी रखना। Have a nice day.